Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सभी? मैं हूँ प्रियंका और मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube channel Desichhorivlogs पर। यहाँ पे मॉर्निंग में मैं खाना खाने के लिए बैठ चुकी हूँ। सॉरी, मॉर्निंग नहीं, आफ्टरनून का ये टाइम होगा, क्योंकि सर्दियों में आपको पता ही है ना, मतलब चलता ही रहता है, चलता ही रहता है सारा दिन <laughs> पता समझ ही नहीं आता मॉर्निंग नून। और साथ में मैं चाय भी ले रही हूँ क्योंकि आज मेरे गले में हल्की सी खराश थी, तो मुझे लगा कि साथ में चाय पी लेती हूँ, लस्सी दही वगैरह कुछ नहीं लेती हूँ, कोई ठंडी चीज़ ना खाने के बजाय चाय ले लेती हूँ ताकि गला थोड़ा ठीक हो जाए।
तो खाना पीना सबका हो चुका है, लेकिन बर्तन साफ करने अभी रहते हैं, है ना। तेल लगा लेती हूँ, सर में तेल लगाए काफ़ी सारे दिन हो गए, बहुत सारे दिन <laughs> क्योंकि सर्दी में ना मन सा नहीं करता बाल खोल के एकदम से यूँ बैठने का, फिर कब मतलब स्वेटर भी उतारना पड़ता है, वरना स्वेटर पे बाल चिपक से जाते हैं सारे। तो मैं सोच रही हूँ बर्तन तो बाद में भी हो जाएंगे, पहले तेल लगा लेती हूँ भाई, ये काम ज़्यादा ज़रूरी है, वरना धूप के बिना मन नहीं होता फिर करने का। हाँ निश्चय, क्या है, पागल हो गए हो? हाँ, शेम शेम करने लग रहे थे सब। हाँ। पैर में दर्द हो रहा है, किस लिए? गिर गया यहाँ पे, कोई बात नहीं।
तो बच्चों की चोट का भी ना कुछ पता नहीं चलता, कितने ड्रामेबाज होते हैं, ज़रा सी ठोकर लगने पे ना मतलब आ करने लग जाते हैं। और इसी में अगर मैं इसके पास बैठ के इसको लल्ला लोरी कर दी ना तो फिर ये और ज़्यादा रोता है। इसकी तो आदत ख़राब है, मतलब ऐसे ही करता है। और इसको छोड़ के वहीं बस ऐसे ही मैंने बोल दिया ना, आप तो बहुत स्ट्रॉन्ग हो, आप तो बहुत ब्रेव हो, तो वहीं की वहीं शांत हो गया और फिर से खेलना शुरू। आ, यहाँ पे ये ना ऊपर नहाया था आज अपनी मतलब माँ जी के पास, आ, मेरे सास के पास। तो ये नहाते टाइम ना ऊपर से कपड़े फेंक दिए इसने, जो पुराने कपड़े थे ना, बोल रहा था मम्मा ले जाओ मम्मा ले जाओ, और मम्मा बना रही थी उस टाइम रोटी, तो मम्मा ने कहा कि भाई <laughs> बेटा आप नीचे ले आओ, तो लेके नहीं आया, ऊपर से इसने फेंक दिए। और ये एक इनर था जो कि इसका रास्ते में ही अटक गया <laughs> और ये पूरी पूरी कोशिश कर रहा है, देखो किस तरह से उतार रहा है। और मैं बहुत मना कर रही थी, लेकिन इसके पापा कह रहे थे कि नहीं, डरेगा जब भी तो आगे बढ़ेगा, तभी तो करेगा, करने दे करने दे, उतारने दे। और ये आखिरकार इसने उतार ही दिया।
शिवा बन जा अब।
तो बहुत अच्छा बना भाई, इसको सब कुछ आता है।
सब कुछ आता है भाई, ये तो स्ट्रॉन्ग बन गया। से हेलो निश्चय, से हेलो।
तो यहाँ पे मैंने अपने बालों में तेल लगाना शुरू कर दिया और निश्चय आप देख सकते हो सीढ़ियों में बैठा हुआ है, तो वो अपना खेल में लग रहा है। और ऊपर वंशु भी बैठा है, मतलब ऊपर की तरफ वाली सीढ़ी पे, और ये आवाज़ लगा लगा के दुकान वाले भैया बन रहे हैं। एक की दुकान नीचे है और एक की दुकान ऊपर है, तो दो दुकान हो गई मेरे घर में <laughs> जिसको जो चाहिए आ जाओ।
खा लो मैं मुझे मिट्टी ताला दूध बनाया है।
पास जाके, पास जाके बोलो, थोड़ा दूर करो, आता तभी तो दिखेगा।
खा लिया नहीं, आप भी खा लो।
तो यहाँ पे दुकान खुली थी लड्डू की, नीचे वाली, ऊपर वाली का मुझे पता नहीं, तो I hope कि आप सबने लड्डू टेस्ट कर लिया होगा जो कि निश्चय ने कराया है। और <laughs> मिट्टी का लड्डू। तो चलिए यहाँ पे मैं अपने बालों में तेल लगाना शुरू कर देती हूँ। शुरू तो काफ़ी देर पहले कर चुकी हूँ, लेकिन बीच बीच में बीच बीच में मतलब हो जाता है ना, कभी कोई बोल लेता है कभी कोई, और निश्चय तो काफ़ी परेशान करता ही है। तो बस ज़्यादा देर नहीं अपने बालों में तो दस पंद्रह मिनट का ही टाइम मैं दे पाई, और ज़्यादा मालिश ना मैं बर्दाश्त भी नहीं कर पाती। और बाल इतने गंदे हो रहे थे देखने में, मुझे ऐसा लग रहा था हाय राम कैसे सूगले से बाल हो रहे हैं, क्योंकि तेल लगाए तो मुझे काफ़ी टाइम हो गया सच में। सर्दी में ना शायद मुश्किल से दो या तीन बार ही तेल लगा होगा। और यहाँ पे ये राख मैं उठा रही हूँ <laughs> डस्टबिन में डालूँगी, क्योंकि सुबह से ये यहीं पड़ी थी, ठंडी होने के बाद ही, प्लास्टिक का डस्टबिन है तो ठंडी होने के बाद ही उठाते हैं ना। जो डस्ट पैन है वो तो मेरा लोहे का है, लेकिन ये मतलब जिसमें डालना है वो प्लास्टिक का ही है। और ये सुबह ना आग जलाई थी सिकने के लिए, तो उस चक्कर में ये यहाँ पे गोसे लकड़ी वगैरह जलाए थे, तो वही पड़े हुए थे।
तो आज ना शाम का जो खाना होता है, मतलब कि रात का <laughs> क्योंकि मैं कई बार पता है क्या इसलिए हंसी आ गई, मैं कई बार ना ये बोल देती हूँ रात का डिनर, तो कोई मुझे कमेंट कर रहा था और बोल रहा था दीदी आप ये क्या बोलते हो रात का डिनर, डिनर तो रात का ही खाना होता है ना, तो कई बार निकल जाता है यार, जुबान फिसल जाती है। तो रात के खाने में आज मैं बनाने जा रही हूँ मेथी मटर मलाई की सब्जी, जिसकी तैयारी मैं करके आ चुकी हूँ भाई, क्योंकि मैं कर रही थी फ़ोन पे बात और प्रिपरेशन मुझे लगा कि इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन रेसिपी मुझे लगा ज़रूरी है, क्योंकि पिछली बार जब मैंने बनाई थी ना तो बनी बनाई दिखा दी थी सिर्फ, तो कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे कि ये रेसिपी आपको शेयर करनी चाहिए थी, शेयर करना नेक्स्ट टाइम जब भी बनाओ। तो प्रिपरेशन में मैं कर आई हूँ, मटर मैंने उबाल के रख ली है, और खुली उबाली मटर तो आजकल जल्दी ही गल जाती है, आपको पता है ताज़ा मटर होती है, एक मिनट मतलब रखो गैस पे, दो चार मिनट के अंदर अंदर हो जाती हैं। थोड़ा सा हल्का सा नमक और चीनी डाल के उनको उबाल के रख दिया है। मेथी काट के धो के रखी आई हूँ, और चलो मैं आपको दिखाई देती हूँ, चलो किचन में ही चलते हैं और छोक ही देती हूँ, टाइम होने ही वाला है। तो उसमें तो देखो मैंने मटर उबाल दिया जो मैं आपको बता रही थी, इतना सा नमक, एक चुटकी दो चुटकी और जरा सी चीनी, पाँच सात दाने डाल के इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा घी, और ये है मेथी जो कि धोखे काट के कर रखी थी, और ये मेथी डाल दूंगी मैं पहले इसमें। घी में मैंने किसी भी चीज का छोंक नहीं लगाया भाई, जीरा हींग राई कुछ मतलब कुछ भी नहीं डाला है, बस जी वो सीधा घी डालते ही गर्म होते ही उसको, और मेथी डाल दी है। बस मेथी थोड़ी सी मतलब पक जाए, जैसे ज्यादा मेथी थी वो एक ये प्लेट भरी हुई थी मेरी ये वाली, तो वो बुझ के इतनी मतलब हो जाए, हो ही जाती है, आपको पता है हरी सब्जियां बुझ के। और ये पेस्ट मैंने तैयार कर लिया क्योंकि मैं कर रही थी फ़ोन पे बात और फ़ोन एक ही है, आपको पता ही है, <laughs> तो मुझे लगा चलो मैं तैयारी करके आपको दिखाई दूंगी, वरना फिर ये छोटी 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 चीज़ों में ना वीडियो काफ़ी लंबा भी हो जाता है। तो ये मैं बता देती हूँ मैंने कैसे तैयार किया। फ्राई पैन लिया था, एक चम्मच मैंने तेल डाला था, उसमें घी नहीं डाला था, मैंने उसमें तेल डाला था। आप बटर घी किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो।
देख लियो फिर। तो आप बटर घी किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। और उसमें सबसे पहले आपको थोड़ा सा जीरा चटका देना है। उसके बाद आपको डालना है प्याज कटा हुआ, एक दो जो भी, जैसी भी आप ग्रेवी रख भाई रखना चाहोगे वो तो आपकी इच्छा है। और उसके बाद आपको डालना है उसमें उसको हल्का सा भून के, हल्का लाइट गोल्डन करके, बस वो सॉफ्ट हो जाए। और फिर आपको टमाटर, वो काजू डाल देने हैं, दो चार पाँच सात जो भी आप डालना चाहो। और उसके बाद आपको डाल देना है दो टमाटर। ग्रेवी तो आप देखो अपने अकॉर्डिंग ही रखना है, दो टमाटर चार टमाटर जितने भी आप सब्जी बना रहे हो उसके हिसाब से। जब ये गल जाएंगे बंद कर देना गैस, और फिर ठंडा करके इसको मिक्सी में मैंने इस तरह का पेस्ट बना लिया है। पेस्ट अगर ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो आप पेस्ट करने के लिए इसको आ, मिक्सी में थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। और, और मेथी देखो कितनी थोड़ी सी रह गई, और मेथी आप अभी देख सकते हो कितनी सी रह गई है, ये जरा सी मेथी हो गई है बिल्कुल। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूंगी। थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा घी मैंने दोनों चीजें डाली हैं। आप जिसमें भी चाहो छोक सकते हो, ऐसा नहीं है कि भी आपको मतलब फिक्स है कि इसी चीज में छोकनी है, आपको जिसमें अच्छा लगे। ये अब मैंने इसमें डाल दिया जीरा, हींग, जीरा हींग चटकते ही अब मैं इसमें ये डाल दूंगी। ये इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने मिक्स कर दिया भाई।
और यहाँ पे सब्जी में मैंने अब मसाले ऐड करने शुरू कर दिए हैं। मसालों में जो कि है हल्दी और साथ में है कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि सिर्फ कलर के लिए मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आपको कलर नहीं चाहिए, आपके टमाटर बिल्कुल रेड वाले हैं तो उससे भी काम चल जाएगा। अगर आप टेस्ट वाली मिर्ची डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और ये मैंने जीरा पाउडर डाला है थोड़ा सा, क्योंकि आपको पता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मसाले में नहीं खाते। आप चाहो तो दालचीनी, लौंग, इलायची वगैरह से बना सकते हो। ये मैंने नमक डाला, लेकिन मुझे थोड़े आज सिंपल सी सब्ज़ी बनानी थी। आ, सारी चीज़ रखती हूँ वैसे तो मैं खड़े मसाले घर में हमेशा, मोटे इलायची ये सब, लेकिन मैं आज मैंने नहीं डाला। और मसाला भुनते भुनते या इस स्टेज तक आ चुका है। तो यहाँ पे अब मैंने इसमें ऐड कर दी है मेथी, जो कि मैंने भून के रखी हुई थी। और इसके बाद ये मैंने उबले हुए मटर के दाने इसमें डाल दिए हैं। और मटर को अच्छी तरह से मैंने पका लिया था, ऐसा नहीं है कि अधकची वगैरह रखी थी। तो यहाँ पे ये जितनी मुझे चाहिए थी उतनी मैंने उबाल लिया था इसको। और दोनों चीज़ों को डालने के बाद अब मैंने इसको ढक कर के छोड़ दिया था। और यहाँ पे मैं ये इसमें ऐड कर रही हूँ एक कटोरी के करीब मलाई। और मलाई मेरी घर की ये जो दूध की मलाई होती है, आपको जितनी मलाई चाहिए, जितनी आपकी सब्ज़ी है उसके अकॉर्डिंग आप मतलब मलाई रख सकते हो, लेकिन इसमें असली टेस्ट मलाई का ही होता है। तो मलाई इसमें खूब सारी डलती है, पानी वाली ग्रेवी इसमें नहीं होती।
और यहाँ पे इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी और ये जो मलाई कटोरी में लगी रह गई थी उसको मैंने साइडों में इस तरह से पहुँच के और पानी ऐड कर दिया इसमें। और इनको अच्छी तरह से मिला के बस दो मिनट के लिए ही मैंने ढक करके छोड़ दिया था। मलाई का घी बनने नहीं देना है और ये सब्ज़ी बन के मेरी तैयार हो चुकी है।
खाना ना सबने खा लिया, बस मेरा भी मन नहीं है, मैं थोड़ी देर में खाऊँगी, क्योंकि सब्ज़ी देख के तो मेरा मन कर रहा है, लेकिन वैसे जो अजीब सा मन हो जाता है ना कई बार, जैसे लेट खाना खाएँ दिन में तो फिर शाम को मन नहीं करता, तो आज मैंने लेट ही खाया था दिन में, तो अभी बिल्कुल मेरा मन सा नहीं हो रहा कि भाई मैं खाना खा लूँ। और सब्जी सब्जी खाने का मन कर रहा है, देखती हूँ सब्जी खाऊंगी या नहीं। दो रोटी मैंने बना के रख दी है और एक आ, मतलब एक दो तो एक्स्ट्रा होती ही होती है। बाद बर्तन रहते हैं, अभी बर्तन मांजने का भी मन नहीं कर रहा क्योंकि ऊपर से ना एकदम ठंडा सा पानी आता है और कुछ लोग बोलते हैं गर्म पानी क्यों नहीं ले लेते, तो मुझे बड़ा हल्का सा आता है कि गर्म पानी करो फिर उसको अपने पास रखो, फिर ठंडे में तो हाथ जाते ही जाते हैं, इतना कितना गर्म पानी करो कि <laughs> सारे बर्तन धुल जाए। और बिना खड़े हुए मतलब बैठ के मांजने में मुझे कोई मज़ा नहीं आता। तो अमीरों वाले शौक अभी मेरे भी बड़े बड़े स्टैंडर्ड हैं ना, पहले बैठ के ही ना मांझा करते, लेकिन यहाँ मांझा करते, लेकिन मेरे वहाँ ना शुरू से ही हम सिंक में साफ़ करते तो मेरे को उसी की आदत है। और यहाँ तो मैंने यहाँ के सिंक में मांझने शुरू करे हैं, वरना यहाँ नीचे बैठ के ही साफ़ किया करते। इधर जो ये बाहर है ना सोफे के आगे किचन के बाहर जो जगह है वहाँ पे साफ़ किया करते, लेकिन मैंने यहाँ के एकदम से बदल दिया क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लगता बैठ के, मतलब मैं ना तो बैठ के मुझे खाना बनाना अच्छा लगता, ना मुझे बर्तन साफ़ करने अच्छे लगते, तो मैंने बदल दिया। और यहाँ दूध रखा था मैंने, मैं दूध रख के भूल गई, एक बार दूध देख के आती हूँ किचन में। और पता है क्या होता है मेरे साथ कभी कभी, मैं बताती हूँ, अभी तो नहीं हुआ है। इसमें मैंने सब्जी निकाल के रख दी है और यहाँ पे ये लस्सी की डोली रखी है, फ्रिज में नहीं रखूँगी, बाहर ही रखी रहने दूंगी। ये हॉट केस, कैसरोल जो भी आप बोलते हो। और इसमें है भाई गुलाब जामुन, तो गुलाब जामुन जो कि घर से आए थे वो मैंने अभी मतलब <laughs> डिब्बे में से इसमें निकाल दिए क्योंकि डिब्बा फेंक दिया मैंने, डिब्बे में चाशनी चाशनी सी हो जाती है ना, तो सकरात का मतलब सीधा मेरा आ चुका है, लेकिन आज मैं आपको नहीं दिखा पाई सूट वगैरह जो भी आया। और मैं आपको क्या बता रही थी, मैं बता रही थी दूध के बारे में। तो दूध रखा ना तो एकदम से मेरे को वो पुरानी बात याद आ गई कि पहले क्या हुआ करता, पहले मेरे साथ मतलब अक्सर ऐसा हुआ करता कि मैं किचन में जैसे कोई भी सामान रखा है मैंने, तवा रखा है, सब्जी रखी है, सब्जी तो बहुत कम हुआ है मेरे साथ, तवा और दूध ही हुआ है ज़्यादातर, या तो दूध उबलना रखा है या तवा रखा है रोटी के लिए। तो मेरे जैसे बीच में किसी ने मेरे को आवाज़ लगा ली, इन्होंने ही जैसे मेरे को रूम में आवाज़ लगा ली, सुन एक बार इधर कुछ भी छोटे मोटे काम के लिए, क्योंकि इनकी आदत है नहीं खुद से हिलने के, सारे काम ऑर्डर पे ही होते हैं इनके, तो एक गिलास पानी भी ला दे, ये भी कर दे, वो भी कर दे, रिमोट पकड़ा दे, ये कर दे। <laughs> तो इस तरह से ना छोटे से काम के लिए भी इन्होंने आवाज़ लगा ली और फिर वहीं खड़े होकर कुछ बात ध्यान आ गई और बातें करने लग गए ना, तो मेरे दिमाग में यूँ ही नहीं रहा करता कि गैस मैंने सच में ऑन कर दी, मतलब दिमाग में सोच लिया करती कि हाँ मैं बंद कर आई, और वो सोच सोच में ही बंद हो जाया करती और वो यहाँ चालू रह जाया करती। कई बार मेरा बहुत बार दूध निकला इस तरह से, लेकिन अब मेरी आदत मतलब ये ठीक हो गई। जब भी ये आवाज़ लगाते ना, मैं इनको हमेशा बोलती हूँ कि एक मिनट रुक जाओ, पहले मैं रसोई देख के आऊँगी। और मतलब अब मेरे को इस चीज़ का वहम सा हो गया देखने का, बार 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 चेक करने का कि कहीं भाई खुली ना रह जाए, कहीं भाई खुली ना रह जाए। तो अब तो एक डेढ़ साल सारा हो गया, एक दो साल हो गए, अब तो मेरी आदत छूट गई, लेकिन पहले मेरे साथ बहुत हुआ करता। और बाल देखो आज कैसे चिपकू चिपकू से <laughs> हो रहे हैं, क्योंकि मैंने तेल लगा लिया ना खूब सारा। तो चलो, तो जब तक एडिटिंग करूँगी दूध भी ठंडा हो ही जाएगा। सर्दी का टाइम है, जल्दी ही हो जाता है, इतना टाइम नहीं लगता अब। उसके बाद भाई अब पहले आपको बाय बाय करते ही बर्तन साफ करूँगी, बाहर का गेट बंद करके आऊँगी, अंदर का गेट बंद करूँगी, बाथरूम दोनों बंद करूँगी, चेक करने पड़ते हैं एक बार। और, और क्या करना है, बस निश्चय तो सो ही चुका है आज, उसकी कोई वो नहीं है कि वो मुझे परेशान करेगा। बस अब काम करते ही एडिटिंग करनी शुरू कर दूंगी, वरना मुझे नींद आने लग जाती है, क्योंकि मैं दिन में सोती नहीं हूँ ना, तो थोड़ा थक सी जाती हूँ और पढ़ते ही मतलब नींद आ जाती है। ना किसी की वीडियो देखने का टाइम मिलता, ना कुछ टाइम ही नहीं मिलता, बस जो दिन में देख लिया सो देख लिया। बहुत ज़्यादा लोगों की वैसे मैं वीडियो देखती भी नहीं हूँ, क्योंकि जहाँ मुझे पॉजिटिविटी नज़र आती है ना मैं उधर घुसती हूँ, जहाँ नेगेटिविटी मुझे नज़र आती है ना मैं उससे सौ कोस दूरी बना लेती हूँ। चाहे वो बंदा मेरे बारे में कुछ बात करता रहे या कुछ भी, कई बार हो जाता है ऐसा आपकी लाइफ में। तो मुझे कई लोग जैसे बताते हैं स्क्रीनशॉट पहले ले लेके भेजा करते, अब तो उन लोगों ने भी लेने भेज दिए, छोड़ दिए, क्योंकि पता है वहाँ पे ना जैसे इनडायरेक्टली मतलब आपको कोई कुछ बोल दे तो जो भी तीन चार लोग यूट्यूब से रिलेटेड मेरे कनेक्शन मुझसे कनेक्ट हैं तो वो स्क्रीनशॉट ले लेके भेजा करते। और अब मैंने उन सबको मतलब धीरे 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 बोल दिया कि भाई देखो मुझे तो स्क्रीनशॉट भी मत भेजा करो, मुझे मतलब अपनी लाइफ में नेगेटिविटी चाहिए ही नहीं, मैं पॉजिटिव हूँ और पॉजिटिव लोगों से ही कनेक्शन बना के चलती हूँ। ये यहीं से कर देती हूँ आज की इस वीडियो को एंड। बर्तन तो साफ करने ही पड़ेंगे भाई, चाहे हाथों को कितनी भी ठंड लगे, ये तो काम करना ही है। मैं आपसे कल मिलूंगी अपनी एक अच्छी सी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पर अगर पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन बनाता है ना उसको याद से प्रेस कर लिया करो। मैं आपसे कल मिलती हूँ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, thanks for watching me, good night.